Hello everyone, welcome back to my channel Deep stitching and fashion में आपका स्वागत है। आज हम deep V neck blouse जो है प्रिंसेस कट में बनाएंगे, जिसका बैक पार्ट मैंने पहले से बनाया है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। और यहाँ पे मैं येलो कलर लिया है मैंने इसमें पाइपिंग के लिए। तो देखिए इस तरीके से इसका बैक पार्ट मैंने कंप्लीट किया है। इसकी वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वहाँ पे जाके आप ये देख सकते हैं। इसकी कटिंग मैं जो है पेपर पे करने वाली हूँ और मैंने सिंगल पेपर लिया, आप चाहे तो डबल भी ले सकते हैं क्योंकि बैक पार्ट मैंने बना के कंप्लीट कर लिया। लेंथ में हमें टू इंच ऐड करना है, चौदह है मेरी लंबाई जो है ब्लाउज़ की, तो मैंने यहाँ पे सोलह इंच लिया है। शोल्डर जो है हम यहाँ पे फाइव इंच लेंगे और आर्म होल जो है फाइव पॉइंट फाइव इंच लेंगे और दोनों पॉइंट को हम यहाँ से मिला देंगे। उसके बाद चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो थर्टी टू है चेस्ट, तो मैंने एट लिया है। उसके बाद हमें थ्री इंच ऐड करना है। सेम कोई सा भी साइज़ का आप बनाओ तो यही करना है, हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें थ्री इंच यहाँ से ऐड करना है और इन तीनों पॉइंट्स को हम मिला देंगे। उसके बाद यहाँ से हमें जो है चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें फोर इंच ऐड करना है, क्योंकि यहाँ पे प्रिंसेस कट का टक्स बनेगा इसके लिए। तो देखिए इस तरीके से इन पॉइंट्स को भी हम मिला देंगे। यहाँ तक हमारा एट था, थर्टी टू का फोर्थ एट, और उसके बाद यहाँ पे मैंने ऊपर थ्री इंच एक्स्ट्रा लिया था और नीचे की साइड जो है फोर इंच एक्स्ट्रा लिया था। यहाँ से हम आर्म होल का शेप दे देंगे कुछ इस तरीके से, क्योंकि फ्रंट साइड है तो मैं थोड़ी सी गोलाई इसके अंदर से लूँगी। इसके बाद हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। ऊपर से हम तेरह इंच पे मार्क करेंगे और देखिए नीचे हमारा थ्री इंच बचा है, तेरह या साढ़े तेरह इंच हम ले सकते हैं। और यहाँ पे भी हम पॉइंट जो है तीन इंच पे सीधी एकदम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरीके से। ये हमारा जो है ब्लाउज़ का नीचे का बेल्ट रहेगा। इसके बाद गले की चौड़ाई दो से ढाई इंच लेनी है और उसके बाद हम यहाँ से टक्स पॉइंट लेंगे, तो दस इंच ही आएगा टक्स पॉइंट। उसके बाद में यहाँ पे फोर इंच पे मार्क करना है हमें और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और दोनों साइड हमें वन पॉइंट फाइव इंच और दूसरी साइड भी वन पॉइंट फाइव डेढ़ डेढ़ इंच पे मार्क करना है और इस पॉइंट से इसे मिला देना है। ये प्रिंसेस कट में बना रही हूँ मैं। और फिर ऊपर आर्म होल के साइड हमें इसकी गोलाई दे देनी है कुछ इस तरीके से।
हर साइज़ में यह जो है इसी तरीके से बनेगा प्रिंसेस कट का ड्रॉप। उसके बाद देखिए यहाँ से हम थोड़ी सी एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे बेल्ट का शेप देने के लिए और यहाँ से हम एक इंच पे मार्क करके इस तरीके से यहाँ से इस पॉइंट को मिला देंगे। अब हम जो है वी नेक डीप नेक में बना रहे हैं इसको, तो यहाँ पे भी मैं दो इंच पे एक मार्क करूँगी और यहाँ से हम इसका शेप दे देंगे। हल्का सा पान शेप भी दे सकते हैं और हम एकदम वी शेप भी दे सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसका कंप्लीट कर लिया। अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरीके से मैंने इसकी जो है कटिंग कंप्लीट कर लिया। अब हमने यहाँ पे अस्तर वाला फैब्रिक लिया और उस पर हमें इतना ध्यान रखना है कि जो बेल्ट है हमारा वो फोल्डेड साइड की तरफ हो, उसे हमने ड्रॉ कर लिया और इसकी कटिंग जो है मेन फैब्रिक पे भी कंप्लीट कर ली। उसके बाद अस्तर वाले कपड़े को और मेन फैब्रिक को हम जॉइंट कर लेंगे, इसमें सिलाई लगा देंगे और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट कर देंगे। इसके बाद प्रिंसेस कट का साइड वाला पार्ट है, इसमें भी हम इसी तरीके से जो अस्तर वाले कपड़े को और मेन फैब्रिक को जोड़ लेंगे। उसके बाद बेल्ट में भी हम ऐसा ही करेंगे। इसके बाद हम प्रिंसेस कट का साइड वाला पार्ट जो है देखिए इस तरीके से हमें इसे अटैच करना है। हमेशा ध्यान रखना है कि हमें इसे नीचे से ही सिलाई लगाना शुरू करना। अगर ऊपर थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो तो उसकी हम एक्स्ट्रा जो है कटिंग कर सके आर्म होल के शेप में। सेम इसी तरीके से दूसरी साइड साइड को भी मैं जॉइंट कर लूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमने इसे कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद जो है इसमें येलो कलर की मैं पाइपिंग लगा रही हूँ। ये जो है मैंने उरे पट्टी कट की थी और आप चाहो तो जो रेडीमेड पाइपिंग आती है वो भी लगा सकते हो इसमें। उरे पाइपिंग में जो है फिनिशिंग अच्छी आती है। तो देखिए ये जो अंदर वाला कपड़ा इसे पाइपिंग के अंदर रखना है और इस तरीके से सिलाई लगानी तो पाइपिंग अच्छी गोलाई से बन के आती है। इसी तरीके से दूसरी साइड भी पाइपिंग लगा के कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद नीचे वाला बेल्ट जो है इसमें भी हम पाइपिंग लगा लेंगे।
तो देखिए इसे भी मैंने पाइपिंग लगा के कंप्लीट कर लिया। अब जो ये दो पार्ट है हमारे उसमें हमें जो है यहाँ से देखिए इस तरीके से हाफ इंच की जो है हल्की सी गोलाई दे के कटिंग कर लेना। उसके बाद यहाँ से हमें इसे जॉइंट कर लेना है, दोनों को सिल देना है। देखिए इस तरीके से जोड़ देना है यहाँ से। उसके बाद हमें इसे सेंटर में से फिर से मैं फोल्ड करूँगी और यहाँ किस पे में एक इंच में इस तरीके से इसकी तिरछी लाइन खींच के जो कटिंग कर लेंगे। आप वीडियो में देख के भी समझ सकते हो, ताकि हमारा जो नीचे वाला बेल्ट लगाए तो उसका शेप और फिटिंग अच्छे से आए। तो देखिए इस तरीके से हमें इसमें इसे अटैच करना है। तो हम सेंटर में से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। दोनों साइड आधी आधी सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरीके से ब्लाउज़ का जो है front part तैयार कर लिया है मैंने। इसके बैक पार्ट के वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। नेक इसका बहुत डीप है, तो अगर इतना डीप नेक आप नहीं पहनते हो तो यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा भी अटैच कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मेन फैब्रिक और अस्तर वाले कपड़े को ज्वाइन करने के बाद उसमें ऊपर के साइड पाइपिंग लगा ली है, देखिए इस तरीके से, और इसे हमें यहाँ पे अटैच कर देना है। इसे इस तरीके से सेट करना, जितना आपको डीप नेक चाहिए उतना ही हमें इसे सेट करना है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा फ्रंट नेक तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।